हेलो स्टूडेंट दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल English Bubble पर। और आज मैं आपके लिए जो ट्वेल्थ क्लास का इंग्लिश का पेपर हुआ था 24 फरवरी 2023 को, उसका फुल सॉल्यूशन लेकर आया हूँ। इस पेपर की सीरीज़ थी 316 जेड बाई। तो जिन स्टूडेंट्स ने इस सीरीज़ का पेपर दिया है तो उनके लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होगा और वो पूरा आइडिया लगा लेंगे कि उनके कितने मार्क्स आएँगे, वो चेक कर सकते हैं, अपने मार्क्स को काउंट कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं सॉल्यूशन शुरू। लेकिन सॉल्यूशन शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को अपने स्टूडेंट फ्रेंड्स में, अपने साथियों में जिन्होंने इस सीरीज़ का पेपर दिया था, उनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि वो भी अपने नंबर को काउंट कर सकें। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। स्टूडेंट्स, जो फर्स्ट क्वेश्चन आपका इस पेपर में था, क्वेश्चन नंबर ए, चूँकि ये पेपर आपका चार सेक्शंस में डिवाइड है, section A, section B, section C and section D, जिसमें फर्स्ट सेक्शन आपका रीडिंग का सेक्शन था, जिसमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में आपको एक पैराग्राफ दिया हुआ था। इस पैराग्राफ के बेस्ड चार या पाँच क्वेश्चंस इसके बाद थे, जिन इसी पैराग्राफ को पढ़कर आपको उन क्वेश्चंस का आंसर करना था। तो आपने पैराग्राफ अच्छी तरह से पढ़ा होगा। देखते हैं इन क्वेश्चंस के आंसर। इस पैराग्राफ के आपने आंसर्स किए होंगे। क्वेश्चन इस पैराग्राफ पर ए, ए, बी, सी, डी और ई, ये पांच क्वेश्चन थे। जो क्वेश्चन नंबर ई था उसमें तीन क्वेश्चंस दिए हुए थे, तो ऊपर के क्वेश्चंस आपने इस पैराग्राफ में से ढूंढ कर लिख दिए होंगे, क्योंकि इसी को पढ़कर आपको इसके आंसर्स करना थे। हम क्वेश्चन नंबर ई को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ई में जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्वेश्चन आपका है, which word in the passage means embarrassment. इस पैसेज में, इस पैराग्राफ में कौन सा वो शब्द है जिसका मतलब होता है, जिसका अर्थ होता है एम्बरेसमेंट। तो फ्रेंड्स, एम्बरेसमेंट जो वर्ड होता है उसका मतलब होता है शर्मिंदगी की भावना या लज्जाशीलता। तो इस पैराग्राफ में आपने देखा होगा कि ये डिस्कम्फीटर एक वर्ड आया है, ये देखिए डिस्कम्फीटर ये वर्ड है आपका, इसका आंसर ये करना था। तो एम्बरेसमेंट का जो मीनिंग है उसके सेम मीनिंग का वर्ड आपके इस पैराग्राफ में डिस्कम्फीटर आया है। क्वेश्चन नंबर ई का बी सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, which word in the passage is the opposite of lazily.
इस पैराग्राफ में कौन सा वो वर्ड है जो लेजीली शब्द का विलोम है यानी उल्टा है? तो आप देख रहे हैं ले, ये स्टीडीली वर्ड आया है। स्टीडी जो होता है वो लेजीली का उल्टा होता है, क्योंकि लेजीली का मतलब होता है सुस्ती से या आलसीपन से, और स्टीडीली जो ये वर्ड दिया हुआ है आपका इस पैराग्राफ में स्टीडीली, स्टीडीली का मतलब होता है मजबूती से या पूरी तत्परता से या एक्टिव होते हुए। तो इसका मतलब ये हुआ कि लेजीली का जो अपोजिट वर्ड रहा है वो स्टीडीली है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसका है, ई का थर्ड क्वेश्चन है, what do you mean by the phrase proved to be prophetic. इस फ्रेज यानी वाक्यांश प्रूव्ड टू बी प्रोफेटिक का क्या मतलब होता है? तो इसका अर्थ होता है फ्रेंड्स सच होना, सच साबित होना। तो इसे हम come to true, to be true कह सकते हैं, यानी कोई कही हुई बात सच साबित होती है तो उसे प्रूव्ड टू बी प्रोफेटिक कहते हैं। ये एक फ्रेज है आपका। अब हम सेक्शन बी को देखते हैं। सेक्शन बी आपका राइटिंग का सेक्शन है। इसमें जो आपका क्वेश्चन नंबर दो है, क्वेश्चन नंबर सेकेंड में दो में आ, आपके तीन क्वेश्चन दिए हुए हैं। इसमें किसी एक क्वेश्चन का हंड्रेड से हंड्रेड फिफ्टी वर्ड्स में आपको आंसर देना था, उम्मीद है दिया होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपको एक लेटर लिखना था, write a letter to your younger brother. आपने अपने छोटे भाई को एक लेटर लिखना था, warning him against some of वा तो, तो आपको एक लेटर लिखना था, write a letter to your question number third में आपको एक लेटर लिखना था अपने छोटे भाई के लिए, write a letter to your younger brother warning him against some of his undesirable companions. अपने छोटे भाई को एक लेटर लिखना था, उसको आपको सचेत करना था या चेतावनी देते हुए कि वो अपने कुछ अनैच्छिक दोस्तों या जो गलत दोस्त हैं उनके, उनसे बचने के लिए, उनसे दूर रहने के लिए ये आपको लेटर लिखना था, उम्मीद है लिखा होगा। या फिर इसकी जगह आपको एक एप्लीकेशन लिखना थी अपने कॉलेज के प्रिंसिपल के लिए, उनसे रिक्वेस्ट करना था, रिक्वेस्ट करते हुए organise, to organise annual sports in time, यानी जो आपके वार्षिक खेलकूद होते हैं उनको समय से कराने के लिए आपको अपने कॉलेज के प्रिंसिपल को एक एप्लीकेशन लिखनी थी। आपने लिखी होगी, उम्मीद है। चलिए करते हैं इसका सेक्शन सी, जो ग्रामर का सेक्शन होता है। उसमें सबसे पहले आप क्वेश्चन नंबर फोर का ए देखें। इसमें एक वन वर्ड सब्सटीट्यूशन दिया हुआ है, a selfish person who always thinks of himself is called. वो व्यक्ति एक स्वार्थी आदमी जो हमेशा अपने बारे में सोचता है, तो उसे क्या कहते हैं? तो इसके चार ऑप्शन दिए हुए हैं, ड्रगिस्ट, लिरिसिस्ट, ड्रामाटिस्ट और चौथा ऑप्शन है ईगोइस्ट।
तो स्टूडेंट्स आपको इसका आंसर ईगोइस्ट करना था, क्योंकि ईगोइस्ट वो व्यक्ति होता है, अ, जो केवल अपने बारे में सोचता है। ड्रगिस्ट जो होता है वो दवाई विक्रेता को कहते हैं। लिरिसिस्ट जो होता है वो आपका, अ, वो जो होता है वो छोटे गीतों को लिखने वाला, अ, गीतकार होता है, और ड्रामाटिस्ट जो होता है वो नाटक लिखने वाला नाटककार होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number four B, the phrase to hail from means. ये जो फ्रेज है, ये जो वाक्यांश है टू हेल फ्रॉम, इसका क्या तात्पर्य होता है? तो स्टूडेंट्स इसका तात्पर्य होता है टू कम फ्रॉम, कहीं से आना, क्योंकि टू ग्रीट का मतलब होता है अभिवादन करना, welcome का मतलब होता है स्वागत करना, और अप्रिशिएट का मतलब होता है प्रशंसा करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Question number four C, the synonym of, uh, derogatory is, यानी आपको डेरोगेटरी शब्द का पर्यायवाची लिखना था, साइनोनाइम लिखना था। तो डेरोगेटरी शब्द का जो पर्यायवाची होता है वो डी-, डिफेमेटरी होता है, क्योंकि डेरोगेटरी जो होता है वो आपका डेरोगेटरी जो होता है वो इसका मतलब होता है बेइज्जतीपूर्ण, इसे हम लज्जाशील भी कह सकते हैं। तो डिफेमेटरी जो होता है वो भी आपका शर्मिंदगी भरा, लज्जाशील ये होता है। ठीक है, आ, चलिए करते हैं question number four D. Question number four D आपका एक सेंटेंस दिया हुआ है, unless you will not work hard you will not succeed. इसमें कह रहे हैं कि which word या part, which word oblique part in the above sentence is an error, कि इस सेंटेंस में, ऊपर दिए हुए सेंटेंस में कौन सा शब्द या कौन सा पार्ट गलत है। या तो हम देख रहे हैं कि सेंटेंस अगर इफ़ से या अनलेस से बना हुआ होता है, अनलेस और कॉमा, और इफ़ या कॉमा से अगर सेंटेंस बना होता है तो जो पहली क्लॉज होती है अनलेस वाली या इफ़ वाली, वो प्रेजेंट इंडेफिनिट में होना चाहिए, उसमें will not कभी नहीं होना चाहिए। अनलेस खुद एक नेगेटिव होता है, इसलिए इसमें नॉट का तो कोई मतलब ही नहीं होता है। तो यहाँ से will not अगर हटा देंगे तो ये सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब, अ, इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल ठीक है। आपको will not पे, अ, टिक करना था, will not आपको भरना था। करते हैं question number four E, the antonym of savage. Savage का मतलब होता है अभद्र या बेहुदा। इसका आपको लिखना है एंटोनाइम, यानी कि विलोम लिखना है। तो इसका विलोम फ्रेंड्स होता है सिविलाइज्ड, जिसे हम सभ्य या सुसंस्कृत कहते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच का जो ए पार्ट है वो आपका है, अ, Change any one of the following into indirect narration. दो आपके सेंटेंस डायरेक्ट इनडायरेक्ट के दिए हुए हैं, इनमें से किसी एक को आपको इनडायरेक्ट में बदल कर देना था। तो चलिए फर्स्ट का, इसका क्वेश्चन नंबर फाइव ए का फर्स्ट करते हैं। अगर मान लो आपने फर्स्ट किया तो इस तरह से होना था, Priya said to the teacher, comma inverted commas में है, sir I could not do my work yesterday. तो आपको क्या करना था फ्रेंड्स, आपको करना था प्रिया, अब चूंकि यहाँ पे प्रिया ने टीचर से कहा, सर भी क्या सेंटेंस में है, तो रिक्वेस्ट करेंगे यहाँ पर, तो प्रिया रिक्वेस्टेड the teacher, और इस सर शब्द को इस सेंटेंस में से हटाने के लिए आपको ऑब्जेक्ट टीचर के बाद में रिस्पेक्टफुली भी जोड़ना पड़ेगा। तो हो जाएगा सेंटेंस का Priya requested the teacher respectfully, that से इसको जोड़ देंगे तो ये इन्वर्टेड कॉमास ख़त्म हो जाएंगे। तो फिर इसके बाद में आई जो फर्स्ट पर्सन का है वो प्रिया से चेंज करना होगा आपको, क्योंकि आई फर्स्ट, फर्स्ट पर्सन का सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है। तो ये सेंटेंस हो जाएगा Priya requested the teacher respectfully that, I का शी हो जाएगा, she could not do, अब माई का हर हो जाएगा, फिर my first person का है प्रिया से चेंज होगा हर हो जाएगा, हर वर्क यस्टरडे का हो जाता है the previous day. तो सेंटेंस हो जाएगा आपका Priya requested the teacher respectfully that she could not do her work the previous day. अगर आपने, अ, क्वेश्चन नंबर फाइव ए का बी किया हो, सेकेंड पार्ट किया हो, सेकेंड ऑप्शन, अ, क्वेश्चन किया होगा, तो आपको इस तरह से करना था, can you tell me the way to the station, ये आपका क्वेश्चन, अ, इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, said the traveller to the old man. तो यहाँ पे आपको the traveller, the traveller से स्टार्ट करना था। The traveller, अब चूंकि ये, अ, इंट्रोगेटिव है तो आपको आस्क्ड करना है, the traveller asked the old man. अब सेंटेंस आपका इन्वर्टेड कॉमास के अंदर वाला कैन से यानी हेल्पिंग वर्ब से शुरू हो रहा है, तो आपको इफ से इसको जोड़ना था। तो इफ से आपने जोड़ेंगे तो ये सेंटेंस हो जाएगा the, the traveller asked the old man if. अब यू जो होता है, यू जो सेकंड पर्सन का होता है वो ऑब्जेक्ट से चेंज होता है, ऑब्जेक्ट यहाँ पर ओल्ड मैन है तो यहाँ पर, अ, यू का ही हो जाएगा if he could tell. अब मी को आपको ट्रैवलर से चेंज करना था तो हिम हो जाएगा, तो ये हो जाएगा if he could tell him the way to the station. Question mark खत्म कर देंगे, इन्वर्टेड कॉमास खत्म कर देंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव बी पर आते हैं और ये देखते हैं क्या है, combine any one of the following as directed, मतलब इनमें से किसी एक को जैसा सामने निर्देश दिया हुआ है उसी के अकॉर्डिंग आपको कंबाइन करना है, यानी दोनों को मिलाना है, कंबाइन करना है। फर्स्ट दिया हुआ है इसका, अ, बी का, I will finish the work in time I am sure. तो आपको सिंपल सेंटेंस करना है, हमको दोनों को मिलाकर एक सेंटेंस कर देना है, तो हम इसे जीरंड से कर सक कर देंगे, I am sure और ऑफ लगा के फिनिश में I N G जोड़ देंगे, finishing the work in time. तो ये सेंटेंस हो जाएगा I am sure of finishing the work in time. तो ये सिंपल सेंटेंस हो जाएगा आपका, सिंथेसिस सेक्शन में ये होता है, सिंपल सेंटेंस हो जाएगा आपका ये जीरंड का यूज करके।
नेक्स्ट आपका है फाइव बी का सेकेंड क्वेश्चन है। Some people die for a noble cause they are honoured by everyone. आपको कॉम्प्लेक्स सेंटेंस करना है इसका, तो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बना बनाते हैं। uh, इसका कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनेगा the people who die for a noble cause are honoured by everyone. आपको ये करना था, सम पीपल की जगह द पीपल करना था, द पीपल और हु लगा के कॉम्प्लेक्स कर देना था, the people who die for a noble cause, फिर यहाँ से जोड़ देना था आपको आर ऑनर्ड बाई एवरीवन, ये इसका कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बन जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव सी पर। Transform any one of the following as directed. जैसा दिशा निर्देश सामने दिया हुआ है उसी के अकॉर्डिंग आपको इसका रूप परिवर्तन करना है, सेंटेंस का ट्रांसफॉर्म करना है। जैसे सी का पहला सेंटेंस दिया हुआ है, Kolkata is the biggest city in India. इसका कॉम्परेटिव डिग्री आपको करना था, तो कॉम्परेटिव डिग्री में बदलने के लिए आपको डियर स्टूडेंट्स पता है कि ईयर वाली डिग्री लगती है, तो आपको करना था कोलकाता इज़ बिगर, यहाँ से द हटा देना है क्योंकि कॉम्परेटिव डिग्री में द यूज नहीं होता है, सुपरलेटिव में होता है, ये सुपरलेटिव में सेंटेंस दिया हुआ है, तो कोलकाता इज़ बिगर, फिर ईयर वाली डिग्री के बाद आपको then लगाना होता है, तो कोलकाता इज़ बिगर देन, फिर उसके बाद में then के बाद में आपको any other city in India करना है, तो सेंटेंस हो जाएगा आपका Kolkata is bigger than any other city in India, ये आपका कॉम्परेटिव बन जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं सी का सेकेंड सेंटेंस देखते हैं, no sooner did the train stop than I got down. ये सेंटेंस नेगेटिव में दिया हुआ है, आपको इसका अफर्मेटिव बदलना है। ये भी ट्रांसफॉर्मेशन का ही एक रूप है और जब इसका अफर्मेटिव करेंगे तो इसका अर्थ नहीं यानी मीनिंग नहीं बदलना चाहिए, सेंटेंस अफर्मेटिव में हो जाना चाहिए। तो एज सुन एज से हो जाता है नो सूनर का, नो सूनर का जब हम अफर्मेटिव करते हैं तो एज सुन एज से हो जाता है। एज सुन एज, चूँकि ये पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है तो पास्ट सेकेंड फॉर्म हमें लगाना पड़ेगी, तो हम लगाएंगे as soon as the train stopped और फिर उसके बाद में कॉमा लगा देंगे, क्योंकि एज सुन एज वाले सेंटेंस में दूसरे पार्ट में कॉमा लगता है, तो as soon as the train stopped comma I got down, तो ये आपका अफर्मेटिव सेंटेंस बन जाएगा। आते हैं अब क्वेश्चन नंबर फाइव डी पर, जिसका पहला सेंटेंस दिया है। इसमें आपको क्या करना था क्वेश्चन नंबर फाइव डी में, correct any one of the following sentences. In sentences में से किसी एक को, यानी जो दो दिए हुए हैं फर्स्ट और सेकंड, इनमें से किसी एक को आपको करेक्ट करना था। अगर आपने फर्स्ट करेक्ट किया होगा तो करेक्ट करना था, ये दिया हुआ है sentence his request of leave was not granted, तो ये सेंटेंस गलत है, तो इसको करना था his leave request was not granted, तो ये करेक्ट हो जाएगा स्टूडेंट्स। अगर आपने सेकंड सेंटेंस करेक्ट किया तो इस तरह से होना था, दिया हुआ सेंटेंस आपका है these news have disturbed the peace of my mind, तो ये सेंटेंस गलत है, यहाँ पर आपको this news करना था और यहाँ पे हैज़ करना था, तो सेंटेंस बन जाएगा this news has disturbed the peace of my mind. इस तरह से आपको ये करेक्ट करना थे। क्वेश्चन नंबर फाइव ई को देखते हैं, use any one of the following pairs of words in your own sentences to make the difference in their meaning clear.
इनमें से किसी एक शब्दों के जोड़े को आपको अपने खुद के सेंटेंस में यूज करना है उनका अर्थ क्लियर करने के लिए। तो जो आपका पहला जोड़ा दिया हुआ है स्टेयर, इस फर्स्ट स्टेयर का मतलब होता है जीने, यानी जो जीने होते हैं, स्टेयर्स होते हैं, जो स्टेप्स होते हैं जीने में, उस वो होते हैं। और स्टेयर दूसरा जो होता है S T A R E, इसका मतलब होता है किसी को घूर कर देखना। तो आपको सेंटेंस में यूज़ करना था, तो आप कैसे भी किसी भी सेंटेंस में यूज़ कर सकते थे कि the stairs, he went to, he went the down stairs, के वो जीनों पर नीचे की तरफ गया, इस तरह से कह सकते थे। या, या फिर there are fourteen stairs from low to high up to the roof, ऐसे कर सकते थे, या कोई सा भी सेंटेंस आप बना सकते थे। अगर आपने सेकंड पेयर को लिया था डिसेंट और डिसेंट को, तो इस डिसेंट का जो डी ई ये जो होता है आपका D E S C E N T descent, इसका मतलब होता है वंश या फिर आ, उतार, नीचे उतरना। और इस डिसेंट का मतलब होता है D I double S E N T, इस डिसेंट का मतलब होता है झगड़ा या मतभेद। तो आपको सेंटेंस में यूज़ करना था। उसके बाद स्टूडेंट्स एक स्टोरी I थी हिंदी, हिंदी टू इंग्लिश करने के लिए, ये पाँच नंबर में थी, तो आपने की होगी। फिर देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को। क्वेश्चन नंबर सेवन में आपको क्या करना था, चालीस वर्ड्स में किसी एक इनमें से जो दो क्वेश्चन दिए हैं, एक क्वेश्चन नंबर सेवन ए में दो क्वेश्चन दिए हैं और में एक क्वेश्चन के और में दिया हुआ है, इनमें से या तो यह करना था या यह करना था। आपको चालीस वर्ड्स में ये आंसर लिखना था। और क्वेश्चन नंबर सेवन बी में भी आपको इसी तरह से दो क्वेश्चन अथवा में दिए हुए हैं, एक के अथवा में दूसरा क्वेश्चन, आपको ये अथवा ये करना था चालीस वर्ड्स में, तो आपने उम्मीदें कर दिया होगा। क्वेश्चन नंबर एट में आपको क्या करना था, अस्सी वर्ड्स में, ये लॉन्ग क्वेश्चन है, किसी एक क्वेश्चन का आंसर आपको अस्सी वर्ड्स में लगभग लिखना था। ये दो क्वेश्चन दिए हुए हैं, इनमें से कोई एक क्वेश्चन आपको लिखना था। क्वेश्चन नंबर नाइन जो है आपका, वो पोइम का एक स्टैंजा दिया हुआ है, इस पर तीन क्वेश्चन आपके इसी स्टैंजा से आपको देखकर और पढ़कर लिखना थे। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसका स्टेंजा बेस के what would the fisherman not do, कि फिशरमैन क्या नहीं करेगा। तो हम देख रहे हैं फर्स्ट लाइन में fisherman in the cold sea would not harm the whales, कि फिशरमैन जो होगा वो हार्म व्हेल को, व्हेल नाम की मछली को हार्म नहीं कर पाएगा, नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा। तो इसका आंसर आपको यही करना था। सेकंड इसका देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन का बी कि what would the man gathering salt do, कि जो नमक इकट्ठा करने वाला व्यक्ति है वो क्या करेगा। तो हम देख रहे हैं the man gathering salt would look at the hurt at his hurt hands, कि जो नमक इकट्ठा करने वाला व्यक्ति है वो अपने घायल हाथों को देख पाएगा।
फिर तीसरा क्वेश्चन सी क्वेश्चन जो आप इसका है इस स्टेंजा बेस, तो वो क्या है, what moment in is the poet talking of, कवि कौन से क्षण की बात कर रहा है। तो ये जो आपका स्टेंजा है या ये पो ये ये जो पोएम है आपकी, ये कीपिंग क्वाइट नाम की पोएम से ये स्टेंजा लिया गया है और पोएट उस क्षण की बात कर रहा है जब दुनिया के सारे लोग एक साथ चुप हो जाएं और कोई भी एक्शन ना करें, तब ये सा, सारी कंडीशंस फॉलो हो सकती हैं। क्वेश्चन नंबर दस में आपको क्या करना था, तीन सेंट्रल आइडिया दिए हुए थे जिनमें से आपको एक सेंट्रल आइडिया का लगभग सत्तर साठ सत्तर या अस्सी वर्ड्स में लिखना था। तो an elementary school classroom in a slum, a thing of beauty and Aunt Jennifer's tigers tigers ये तीन स्टेंज ये तीन आपके पोएम्स दी हुई हैं, इनमें से किसी एक पोएम पर आपको सेंट्रल आइडिया लिखना था। क्वेश्चन नंबर इलेवन में आपको क्या करना था, चालीस वर्ड में ए और बी दो दो क्वेश्चन दिए हुए हैं, दोनों के अथवा में एक एक दिया हुआ है, इनमें से कोई एक और इनमें से कोई एक करना था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में आपको क्या करना था, ये लॉन्ग क्वेश्चन है और इनमें से किसी एक क्वेश्चन का आंसर आपको एटी वर्ड्स में लिखना था। तो फ्रेंड्स ये रहा आपका फुल सॉल्यूशन इंटरमीडिएट के पेपर का। उम्मीद है कि आप आइडिया लगा लेंगे कि आप कितने मार्क्स का कर कर आए हैं। इसी तरह के और सीरीज़ के सॉल्यूशंस अगर आप चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में हमको लिख भेजिए और आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.